नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में ते चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं सिक्षकों की नियोजन काउंसलिंग का नया सेड्यूल जारी तैयार कर ले ये डोक्यूमेंट बिहार पंचाय चुनाव खत्म होते ही अब सिक्षकों की नियोजन की तैयारी सुरू कर दी गई है सिक्षा विवाग ने काउंसलिंग का नया सेड्यूल जारी किया है सिक्षा विवाग के अनुसार जन्वरी के प्रतम सक्ता में 1368 नियोजन इकाईयों में 12495 प्रावरम्बिक सिक्षक पद के लिए तीसरे चरन की काउंसलिंग प्रक्रिया को पूरी की जाएगी बिहार में तीसरे चरण में होने वाली सिक्षकों की नियोजन काउंसिलिंग का नया सेडियोल जारी किया गया है। वहीं पंचायत नियोजन में कक्चा एक से पांच तक के लिए काउंसिलिंग 28 जनवरी को प्रकंड मुख्यालय में होगी। बिहार में इन स्कूलों के स्टूडेंट्स नहीं दे पाएंगे मैट्रिक परिक्षा अगर दो दिनों में पूरा नहीं किया ये काम। बिहार भी दाले परिक्षा समीति के दोवारा अगले साल मैट्रिक परिक्षा देने वाले 25 स्कूलों के सेक्डों स्टूडेंट्स का भविस फस्ता दिख रहा है। अगर दो दिनों के अंदर ये स्कूल जे अपनी गलती नहीं सुधारी तो इन स्कूल में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स मैट्रिक परिक्षा में सामिल होने से वंचित हो सकते हैं। बता दे कि बिहार बोर्ड की मैट्रिक परिक्षा में अब बहुत अधिक समय नहीं बचा हुआ है। परिक्षा पास कर चुके हैं। पटना में चार कोरोना केस मिले वैक्षिन की दोनों डोज लेने के बाद भी हुए संक्रमी। देश में ओमिक्रोन का खत्रा बढ़ रहा है लेकिन बिहार के लिए राहत की बात यहा है कि यहां अभी कोरोना के केसों में इजाफा नहीं है। स्वास्थ विभाग की रविवार की रिपोर्ट में राज में कोरोना के नए 6 मरीज मिले हैं। इसके साथ ही प्रदेश में एक्टी मरीजों की संख्या 85 हो गई है। बिहार में ओमिक्रोन के एक भी मामले नहीं मिले हैं। बिहार से दिल्ली इस्थित National Center for Disease Control भेजे गए 31 सेंपलों की जिनोम स्विकेंसिंग के बाद उसमें ओमिक्रोन वाइरस नहीं पाया गया है। इन सभी सेंपलों में डिल्टा प्लस वाइरस की पहचान की गई है। स्वास्त विभाग के अधिकारिक सुत्रों ने इसकी पूष्टी की और बताया की NSDC दिल्ली से अभी 31 सेंपलों के जिनोम स्विकेंसिंग का रिपोर्ट प्राप्त हुई है। यह है घोसना जुनिया डॉक्टर एस्विकेंसिंग बिहार के अध्यक्ष डॉक्टर कुंदन सुमन ने रविवार साम को दी है। पर उसे एक दिन में ही खत्म कर दिया गया था। लेकिन इसके अलावा क्रोणा काल में एक माह का ज्यादा मानते प्रोचाहन रासी के रूप में देना हो। या DM या MCH जैसे हायर कोर्स करने के लिए PG कोर्स के बाद एक साल की नौकरी के बॉंड से मुक्ति का मामला सभी पहले से हिल्थ डिपार्टमेंट के संग्यान में हैं। बार-बार कोशिस करने के बाद भी सरकार इन मामलों पर कोई सखारातमक पहल नहीं कर रही है। इसलिए वे अनिस्चित कालिन कार्ज बहिसकार कर रहे हैं। बिहार में बढ़ रही है सीत लहर जल्द ही इसकुल बंद करने का आदेश दे सकती है सरकार बिहार में इस समय ठंड का कहर जारी है पच्छवा हवा से कनकनी बढ़ गई है ऐसे में सरकार इसकुलों को बंद करने का आदेश जारी कर सकती है इसके अलावा क्राइसिस मेनेमेंट ग्रूप की बैठक में फैसला लिया गया है मीटिंग में ये तई हुआ है कि नियुनतम तापमान साथ डिग्री सेल्शियस या इससे नीचे हुआ तो स्कूलों में सुबह की कख्षाए बंद कर दी जाएंगी फिलार बिहार में नियुनतम तापमान 11 डिग्री सेल्शियस है मौसम बिभाग के अनुसार आने वाले समय में सीतलहर बढ़ सकती है इससे बच्चों और उनके अभिभागों की परिशानी बढ़ सकती है इसको देखते हैं सरकार ने फैसला किया है कि स्कूल को बंद कर दिया जाएगा इसको लेकर बिहार सिक्चा परियोजना के निर्देशक स्रिकांतर सास्त्री ने इस आशाय का आदेश सभी डियों को जारी कर दिया है बिहार में जिला परिशत अध्यक्ष और उपाध्यक्ष सहित अन्य पदों के लिए चुनाव की तीथी गोसित जारी किया गया दिसानिर्देश बिहार में अभी अभी पंचायत चुनाव की प्रक्रिया खत्म हुई है जिसमें बिहार में पंचायत राज संक्स्थाओं के चप मुई की पदो ग्राम पंचायत सदस ग्राम पंचायत मुख्या पंचायत समीती सदस जीला परिसद सदस ग्राम कचहरी के सरपंच और पंच के पदों के चुनाव 11 चर्णों में पूरे किये गए अब जिला परिसदों के अध्यक्ष और उपध्यक्ष उप मुख्या उप सरपंच पंजायत समीती प्रमुक के चुनाव की तीथी सनिवार को जारी कर दी गई है। प्रमुक उप प्रमुक अध्यक्ष उपध्यक्ष के चुनाव की प्रक्रिया को पूरी करने का निर्देश दिया गया है। इक क्लिनिक की सुरुवात की है उन्होंने बताया कि बिहार में ततकाल 100 क्लिनिक काम करेंगे इसके बाद इसकी संख्या बढ़ेगी। इक क्लिनिक के साथ अगले वर्च में एक करोर लोगों का इलेक्टोनिक स्वास्त रिकॉर्ड भी बनाया जाएगा। इक क्लिनिक की लांचिंग के मौके पर स्वास्त मंत्री ने काया कि यहाँ एक बहुत ही अच्छी सुरुवात है। बिहार के पढ़े लिके लोग पूरी दुनिया में ख्याती अर्जित कर रहे हैं। लेकिन इस मामले में खास बात यहाँ है कि दुनिया में ख्याती अर्जित करने के बाद लोग अपने बिहार की उन्नती के लिए भी काम कर रहे हैं। ऐसे लोग बिहार की स्वास्त विवस्ता बेहतर करने के लिए प्रयास कर रहा हैं जो की अच्चन्त सराहनिया है बिहार में बढ़ी बेरोजगारी दर पहले नमबर पर है हरियाना जारकन की इस्तिति ठीक अभी कुछ दिन पहले निती आयो की रिपोर्ट में बिहार को फिसड़ी राज का दर्जा मिल चुका है इस पर राजनिती गर्म हो गई है इसके बाद ही एक और रिपोर्ट निती सरकार के लिए टेंसन पैदा करने वाली है साथ ही विपक्ष को और मुद्दा देने वाली है करे तो दो महने के भीतर बेरुजगारी दर में 4.8 परतिसत का इजाफा हुआ है हाला कि नॉमबर में देश के कई अन राजों में भी बेरुजगारी दर बढ़ी है इस वक्त बड़ी खबर आ रही है कि निती सरकार ने सारीरिक अनुदेसकों को बड़ी सरकार देने का फैसला किया है नितीज सरकार राज के प्रादमिक स्कूल में तैनात सिक्षा और स्वास्थ अनुदेसकों को 8000 रुपईये मांदे देने जा रही है बतादे की सरकार ने प्रतिस सलाना 200 रुपईये की वेतनाविर्दी देने की बात कही है आपको बतादे की सिक्षा विवाग के उपसचिव अर्षद फिरोज ने इस मामला में अधिसूचना जारी कर दी है जल्दी इन पदों पर आरक्चन रोस्टर किलियरेंस होने के बाद ही पोस्टिंग का सेडियोल जारी किया जाएगा जिन विद्यालेओं में 100 से अधिक छात्र ऐसे हैं जिनका एडिमेशन आर्टी आई के जरिये हुआ है वहां सारीरिक, सिक्चा, सस्वास्त, अनुदेशक की बहाली की जाएगी सासाराम सदर अस्पताल का हाल मुबाइल का फ्लैस जलाकर होता है इलाज वीडियो वाइरल बिहार में वहतर स्वास्त विवस्ता का दावा सरकार करती है लेकिन इसकी जमीनी हकीकत क्या है यह सासाराम सदर अस्पताल से आई इस तस्वीर को देखकर ही समझा जा सकता है जहां मुबाइल का फ्लैस जलाकर डॉक्टर ट्रामा सेंटर में मरीज का इलाज करते नजर आ रहा है अस्पताल में बिजली गुल थी जिसके कारण टॉर्च की रोसनी से मरीज का इलाज किया गया मरीजों की परीजनों ने इस लच्चर वेवस्था को अपने मुबाइल में क्याद कर लिया जो सोसल मीडिया पर खूँफ वाईरल हो रहा है सोसल मीडिया पर वाईरल यह तसवीर रोहतास के सबसे बड़े हस्पिटल सासाराम सदर अस्पताल की है जहां ट्रामा सेंटर में टॉर्च की रौसनी में मरीज का इलाज करते डॉक्टर नजर आ रहा हैं सदर अस्प्रताल की पोल खोलती यहां तस्वीर इन दिरों सोसल मीडिया पर तीजी से वाइरल हो रहा है सनिवार की रात मरीज के इलाज के दौरान अचानक बिचली चली गई जिसके बाद मोबाइल का फ्लेस जलाकर कर सेरवा से आई रिंको कुमारी का इलाज डॉक्टरों ने मोबाइल का फ्लेस जलाकर टॉर्च की रौसनी में किया तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही भिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में सेर करना ना भूले धन्यवाद